नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं प्रमुख स्थलों के पुराने और उसके वर्तमान में अभी नए नाम क्या हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पुंड या पुंड, इसका नया नाम अभी क्या है? अभी छोटा नागपुर के नाम से जाना जाता है। और अगर बात करते हैं कि पुंड या पुंड के नाम से झारखंड को कहाँ पर जाना जाता था, तो एत्रे ब्राह्मण में झारखंड को पुंड या पुंड के नाम से जाना जाता था। उसके बाद बात करते हैं कि नरीखंड और कांकजोल, ये पुराना नाम किसका है? तो संथाल परगना का है। साथ ही साथ संथाल परगना को जंगल तरी के नाम से भी जाना जाता था। उसके बाद बात करते हैं विल्किंसनगंज या किशुनपुर का नया नाम क्या है? तो अभी ये वर्तमान में रांची है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं कि साकची का नया नाम क्या है? तो जमशेदपुर है, यानी कि जमशेदपुर को पहले साकची के नाम से जाना जाता था, अगर इसका हम पुराना नाम की बात करते हैं। अगर हम माराफारी की बात करते हैं तो माराफारी का नया नाम अभी क्या है? बोकारो है, यानी कि बोकारो को पहले माराफारी के नाम से जाना जाता था। उसके बाद बात करते हैं तो ये इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं कि गुप्त काशी के नाम से किसे जाना जाता था, तो मलूटी, और मलूटी जो है ये क्या है? मंदिरों का गांव है, जो कि कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा ये दुमका में स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि टेम्पल ग्राउंड, इसका नया नाम क्या है? तो कीनन स्टेडियम है। कीनन स्टेडियम को किस नाम से जाना जाता था? तो पहले टेम्पल ग्राउंड के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है टिस्को। टिस्को का अब नया नाम क्या है? तो टाटा स्टील है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट है बैजनाथ मठ, इसका नया नाम अब वैद्यनाथ धाम है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है बीजरा बाग, अब इसका नया नाम क्या है? डाल्टनगंज है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए कुछ नाम जो कि हमेशा कन्फ्यूज़न हो जाता है इसमें, तो मुंड अगर बात करते हैं कि मुंड के नाम से कहाँ पर जाना जाता था झारखंड को, तो याद रखिएगा विष्णु पुराण में इसे मुंड के नाम से जाना जाता था। उसके बाद अगर हम मुंडल की बात करते हैं तो मुंडल झारखंड को टॉलमी के द्वारा कहा गया था, ये भी याद रख सकते हैं। उसके बाद अगर हम मुरंड की बात करते हैं तो मुरंड वायु पुराण में मुरंड के नाम से झारखंड को जाना जाता था वायु पुराण में। उसके बाद अगर हम मुरुंड की बात करते हैं तो समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में झारखंड को किस नाम से, तो मुरुंड के नाम से जाना गया है। उसके बाद बात करते हैं तो अशोक के शिलालेख में झारखंड को अटावी के नाम से जाना गया है, ये आप याद रखिएगा। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से जाना गया था। अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो सर्च करिएगा at the rate happy study zone, आप वहां से टेलीग्राम ज्वाइन कर पाएंगे और सारे के सारे PDF आपको वहीं से मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सही समय पर मिलता रहे। Thank you so much, जय हिंद।